आज मैं बना रही हूँ बनारस की special tamatar chaat, जो कि बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगती है खाने में। इसे बनाने का तरीका भी बिल्कुल डिफरेंट है, बहुत ही अलग तरह की रेसिपी है। एक बार खाएंगे तो टेस्ट ही नहीं भूलेंगे, खुद में ही एकदम नायाब रेसिपी है। तो ये जो चाट है ना, बिना प्याज लहसुन के बनाई जाती है, तो जो लोग प्याज लहसुन नहीं खाते ना, वो भी इस चाट को आराम से इंजॉय कर सकते हैं। तो सबसे पहले इधर मैंने पैन चढ़ाई है, उसमें मैंने डाला है जीरा और सूखी लाल मिर्च। इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, मतलब अच्छे से भून लेंगे। ये जो मतलब मसाला है ना, चाट में डाली जाती है और बहुत ही अच्छी लगती है। तो फ्रेशली बनाइएगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम क्या करेंगे कि जो चाट में डाली जाती है वो है मीठा पानी, जो ऊपर से डाली जाती है वो हम बनाएंगे। तो मैंने उसी पैन में घी डाली है एक चम्मच, साथ ही इसमें डाल देंगे हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हींग डाला है। ये जो चाट है ना, घी में बनाई जाती है, आप चाहें तो तेल भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसमें डाल देंगे आधा ग्लास के करीब पानी। और ये जो है मतलब मीठी पानी होती है, मतलब मीठी खट्टी तीखी, इसी से जो चाट का टेस्ट है ना एकदम दुगना हो जाता है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मतलब वन बाय थर्ड कप चीनी। जिस हिसाब से आपको मीठा पसंद हो उस हिसाब से आप ऐड कीजिएगा। साथ ही मैंने इसमें डाली है सादा नमक, काला नमक और चाट मसाला। और ये क्या करेंगे ना, सिर्फ चीनी को मेल्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा इसे गाढ़ा वाढ़ा नहीं करना है, सिर्फ चीनी को मेल्ट करना है। जब तक चीनी इधर मेल्ट हो रही है, मैं इधर जीरा और मिर्च को मतलब ग्राइंड कर लूँगी। हल्का सा दरदरा ही ग्राइंड कीजिएगा, बिल्कुल इसी तरह से, तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये जो चीनी है ना, इधर अच्छे से मेल्ट हो गई है, तो मैंने इधर फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। और हमारा जो मीठा खट्टा तीखा पानी रेडी हो गया है, इसे रख देंगे अभी हम साइड में। देखिए एकदम पतली है, पानी की तरह, बिल्कुल भी गाढ़ी नहीं करनी है। अब हम बनाएंगे चाट का बेस, जो कि आलू से बनेगा। और ये बहुत ही अलग तरह का मतलब चाट है, मैंने पहले भी बताया है, सिंपल भी है और अलग तरह का भी है। तो मैंने इधर पांच आलू लिए थे, उबले आलू हैं जिसे कि मैंने छील लिया है। और साथ ही मैंने इधर अदरक लिया है एक इंच का, जिसे मैं बारीक बारीक चॉप करूँगी। साथ ही दो हरी मिर्ची ली है। आपको अगर और तीखा पसंद हो ना तो आप इसमें और मिर्ची ऐड कीजिएगा अपने तीखे के अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पर दो ही मिर्च ऐड की है क्योंकि बहुत ज़्यादा तीखी थी। साथ ही मैंने इधर बारीक धनिया काटा है, जो कि चाट में यूज़ करेंगे हम। और इस चाट में ना मतलब काजू भी डाली जाती है, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मैंने यहाँ पर सात से आठ काजू लिए हैं, जिसे कि मैं बारीक बारीक चॉप कर रही हूँ। आप चाहें तो एक बार मिक्सर में दरदरा ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें यहाँ पर रेडी हो गई है। अब चलते हैं बेस बनाने की तरफ। तो मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें डाला है दो चम्मच घी।
तो घी में मतलब घी से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। साथ ही उसमें डाल देंगे जीरा, हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि कलर आएगा। फ्लेम को एकदम लो रखेंगे, उसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई मिर्ची और बारीक कटी अदरक। जब ये अच्छे से भुन जाए ना, मतलब लो फ्लेम पे ही भूनिएगा, बिल्कुल भी फ्लेम को ज़्यादा मत कीजिएगा, नहीं तो जो यहाँ पर मसाले मिर्च वगैरह ना जलने लगेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई काजू, साथ ही इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हरा धनिया, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर। अच्छे से यहाँ पर भूनेंगे। आपको लगे तो हल्का सा पानी ऐड कर दीजिएगा, लेकिन मसाले जलने नहीं चाहिए। जब यहाँ पर मसाले एक बार भून जाए तो इसमें ऐड कर देंगे हम आलू, हाथों से क्रश करके ऐड करेंगे, जिससे कि कभी मोटे चंक्स थोड़े से महीन भी मिलेंगे हमें। उसके बाद ऊपर से ऐड करेंगे सादा नमक, काला नमक और साथ ही एक चम्मच इसमें ऐड करेंगे आमचूर का पाउडर और आधा चम्मच चाट मसाला। जो जीरा और मिर्च को हमने भून करके ग्राइंड किया था ना, वो इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच। साथ ही ऊपर से ऐड करेंगे खूब सारा बारीक कटा हरा धनिया। अब यहाँ पर आलू को ना आपको सात से आठ मिनट तक के लिए अच्छे से मसाले के साथ भूनना है, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। इस चाट को मैंने अपने तरीके से शेयर किया है, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल। I hope आप लोगों को पसंद आएगी। और किन किन लोगों ने ये चाट खाई है मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। जब यहाँ पर आलू मसाले अच्छे से भुन जाए तो उसमें ऐड कर देंगे आधा ग्लास के करीब पानी। उसके बाद उसमें ऐड करेंगे मावा या फिर खोआ कद्दूकस करके। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, इसी से चाट का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ता है। मतलब छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो इसमें डाली जाती है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती है। लास्ट में ऐड करेंगे गरम मसाला आधा छोटा चम्मच। और यहाँ पर जो आलू का बेस है ना, बिल्कुल रेडी हो गई है। ये जो आलू का बेस है खुद में ही बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है खाने में। आप चाहें तो इसे एज it is पापड़ी वगैरह के ऊपर लगा करके खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा यमी लगती है। आप यहाँ पर मसाले वगैरह चेक कर लें, मतलब आपको खट्टा, तीखा, नमक अच्छा लग रहा हो तो, मतलब नहीं लग रहा हो तो आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। अभी मैं इधर चढ़ा रही हूँ तवा। जब तक तवा गर्म हो रहा है मैं ले आती हूँ टमाटर। इधर मेरे किचन गार्डन में ही टमाटर हुए हैं जो कि अभी वो तोड़ रहा है, अभी दो ही हुए हैं। और मैं जनरली जो सब्जी वगैरह धोती हूँ ना, उसी पानी को मैं गमले में डालती हूँ, उसी से टमाटर के पौधे निकल आते हैं। तो सात से आठ टमाटर यहाँ पर लग जाएंगे आपको। मतलब दो बार में ये रेसिपी बना सकते हैं आप। मैंने दो एक बार के लिए ही टमाटर काटी है, मतलब आपको टोटल दस टमाटर यहाँ पर लग जाएंगे। मैंने अभी यहाँ पर सिर्फ छः टमाटर का यूज़ किया है। इसे हम बारीक बारीक काट लेंगे।
तो ये जो मतलब मेन इंग्रेडिएंट इसका टमाटर ही है, जिससे जो चाट में है खट्टापन इसी से आता है। तवा गर्म हो गई है तो मैंने इसमें डाला है एक चम्मच तेल। उसमें ऐड कर देंगे हम टमाटरों को। तो आपको थोड़े बड़े साइज़ में काटने हो तो भी आप काट सकते हैं, ये सॉफ्ट हो जाएंगे। ऊपर से ऐड कर देंगे इसमें नमक, जितना टमाटर डाला था उसी के अकॉर्डिंग, क्योंकि जो आलू का बेस था उसमें ऑलरेडी हमने नमक डाले हुए थे, तो सिर्फ टमाटर के अकॉर्डिंग नमक डालना है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे प्लेट से ढक देंगे ताकि जो टमाटर है ना यहाँ पर सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर दो मिनट के बाद मैंने प्लेट हटाई है और टमाटर यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। बिल्कुल इसी तरह के टमाटर हमें चाहिए, अच्छे से मसी हो गए हैं। तो हम इसमें ऐड कर देंगे आलू का मसाला। तो मैंने यहाँ पर अभी आधा ही आलू ऐड किया है, जितना आपको पसंद हो मतलब मसाले या फिर टमाटर आप उस अकॉर्डिंग यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन टमाटर की क्वांटिटी अच्छी रखिएगा तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। मैंने इसमें ऐड किया थोड़ा सा गर्म पानी ताकि इसकी कंसिस्टेंसी अच्छे से हो जाए, मतलब बैलेंस हो जाए। आपको लगे तो आप और भी पानी ऐड कर सकते हैं। देखिए कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। इसे सर्व करने का तरीका भी बिल्कुल डिफरेंट है और इस चाट को एकदम गर्मा गर्म खाई जाती है। तो मैं डायरेक्टली तवे से निकाल करके मिट्टी के चुक्कड़ में रख रही हूँ, क्योंकि इसी तरह से सर्व की जाती है, तो मैं भी उसी तरह से सर्व कर रही हूँ। मिट्टी में खाने का टेस्ट ही बहुत अलग होता है। ऊपर से डालेंगे मीठा वाला पानी जो कि हमने पहले बना के रखी थी। ऊपर से नींबू निचोड़े, ऊपर से डाले बारीक कटा हरा धनिया। आप चाहे तो इसमें यहाँ पर बारीक कटी हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे निमकी, जिसे कि नमक पारे भी बोलते हैं, और ये बहुत ही अच्छी लगती है और ये डाली जाती है। आपके पास नहीं हो तो बारीक सेव भी डाल सकते हैं। उसके बाद घी और थोड़े से जीरे के पाउडर से इसे सर्व करें। तैयार एकदम डिलीशियस Tamatar Chaat. कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। Bye bye.